जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग। आज के इस सेशन में हम लोग अगेन सिनोनिम्स पढ़ने वाले हैं। सिनोनिम पढ़ने से पहले आपके लिए एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है। आ, आप यदि इंग्लिश को बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहते हो, बिल्कुल कहते हैं कि डीप लेवल पढ़ना चाहते हो, बिल्कुल बेसिक से एक अच्छे लेवल पे इंग्लिश को पढ़ना चाहते हो, तो आप अनिल बैच को ज्वाइन कीजिएगा सभी एग्जाम्स के लिए। अभी जैसे अपकमिंग एग्जाम है, सीपीओ मेंस होगा, सीजीएल होगा, सीएचएसएल होगा, या आपका एमटीएस होने वाला है, एमटीएस में 75 की इंग्लिश आएगी, तो मैं कहता हूं आप इस बैच को ज्वाइन कीजिएगा। मैंने क्यों कहा इस बैच को ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि बच्चे इस बैच में क्या है, लगभग लगभग 120 प्लस घंटे की लाइव क्लास होगी। डेली आपको डीपीपी क्लास पीडीएफ आपको मिलेगा। इसके अलावा आपको 4500 प्लस क्वेश्चन आपको मिलेंगे, पीडीएफ मिलेगी तीन सौ तीन सौ टॉपिक वाइज, ठीक है। इसके अलावा 2500 प्लस आपको वोकैब आपको मिलने वाली है। डेली वोकैब की भी क्लास अलग से मिलेगी, 10 या 20 मिनट की होगी, ज्यादा बड़ी नहीं होगी। उसके अलावा यहाँ पे आ, इसके अलावा आपको 70 प्लस मॉक इसमें मिल चुके हैं, 70 प्लस मॉक टेस्ट आपको यहाँ पे मिल चुके हैं, अपलोड हो चुके हैं, वो टॉपिक वाइज भी है, वो मिक्स मॉक भी है। इसके अलावा बच्चे यहाँ पे क्या मिलेगा, 500 पीवाईक्यू, 500 पीवाईक्यू में आपको दे चुका हूँ, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपने टॉपिक पे चलते हैं। बैच को ज्वाइन कीजिएगा, 599 फीस है, कोई ज्यादा फीस नहीं है, और अनिल 50 कूपन कोड है। चलिए तो यहाँ पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे सिनोनिम पूछा गया है, पहला वर्ड है यहाँ पे अनकेम्प्ट का सिनोनिम क्या होगा, उसके बाद एवेंस का सिनोनिम पूछा गया है, एम्पल का सिनोनिम क्या होगा, क्लेमेंसी का सिनोनिम क्या होगा, ठीक है। ये आपके सामने ऑपुलेंट, एग्जिबिट, अनटाइडी या मर्सी, इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा इनका। देखिए सबसे पहले जब भी आप सिनोनिम या एंटोनिम को पढ़ते हो तो आप वर्ड को देखिएगा कि वो वर्ड है क्या, मतलब उसका पार्ट ऑफ स्पीच को कोशिश कीजिएगा जानने की कि ये वर्ड आपका एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, एड, ये आपका वर्ब होगा या ये क्या है। क्योंकि हमेशा आप लोग देखोगे एडजेक्टिव का जवाब हमेशा एडजेक्टिव में दिया जाता है, वर्ब का जवाब हमेशा वर्ब में मिलेगा, नाउन का जवाब हमेशा नाउन में मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहला वर्ड आपके सामने है अनकेम्प्ट। अनकेम्प्ट का मतलब क्या होता है? अनकेम्प्ट बच्चे एक एडजेक्टिव होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ये क्या होगा, ये एक एडजेक्टिव होगा। एडजेक्टिव का जवाब हमेशा एडजेक्टिव में देना होता है। अनकेम्प्ट होता है बच्चे जो मैला कुचैला, जो साफ नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे यदि बेस्ट ऑप्शन देखा जाए तो मुझे लगता है यहाँ पे अनटाइडी कहना बिल्कुल सही होगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर वन जो कि बना है, वन का ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या चला जाएगा, आपका ऑप्शन सी चला जाएगा। अनटाइडी कहना यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, है ना। उसके बाद एविंस वर्ड की बना है, एविंस का मतलब होता है, एविंस एक वर्ब होती है, एविंस क्या होती है, एक वर्ब होती है, ठीक है। और एविंस का देखा जाए तो इसका आप लोग बोल सकते हो किसी चीज को रिवील करना, पब्लिक के सामने लाना, दिखाना किसी चीज को, है ना, एग्जिबिट आप लोग बोल सकते हो। और यहां पे देखा जाए तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, एग्जिबिट ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा।
उसके बाद यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है एम्पल। एम्पल का मतलब क्या होता है? एम्पल का मतलब होता है मोर देन, मतलब जो ज्यादा अमाउंट में होता है, ज्यादा ज्यादा अमाउंट में होता है। जैसे कि आपका सफिशिएंट हो सकता है। यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हो, यहाँ पे आपका ऑपुलेंट वर्ड गिवन है। और ये जो एम्पल मैंने लिखा बच्चे, ये भी आपका क्या होता है, ये भी आपका एडजेक्टिव होता है। और एडजेक्टिव का जवाब हमेशा एडजेक्टिव से होता है, तो यहाँ पे आपका जो वर्ड हो जाएगा वो आपका ऑपुलेंट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे क्लेमेंसी, क्लेमेंसी एक नाउन है। क्लेमेंसी क्या बच्चे? क्लेमेंसी एक नाउन है जिसका मतलब होता है दया। तो यहाँ पे देखा जाए इसका जो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी आपका इसका बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो ये थी आज की हम लोगों के वर्ड। हम लोगों ने क्या किया, सभी वर्ड को देखा। अनकैम्प्ट का जो सिनोनिम होता है बच्चे, अनकैम्प्ट का अनटाइडी होता है, एविंस का एग्जिबिट होता है, एम्पल का क्या हो जाएगा, ऑपुलेंट हो जाएगा, एंड आपका क्लेमेंसी का क्या हो जाएगा, मर्सी हो जाएगा। आप यदि डेली ऐसे वर्ड को पढ़ोगे तो आपको भी अच्छा लगेगा, आपको याद भी होंगे। डेली बेसिस पे वोकैब को रिवाइज कीजिए। वोकैब का सबसे बेस्ट ऑप्शन यही होता है कि डेली बेसिस पे आप लोग वोकैब को रिवाइज कीजिए। वैसे ही आपको याद होंगे पीवाईक्यू जितने भी होंगे, पीवाईक्यू को पढ़ने की हमेशा कोशिश कीजिएगा। तो आज भी अगेन आपसे एक क्वेश्चन पूछ के जाता हूं, आप लोग सभी बच्चे बताइएगा। यहां पे लिखता हूं मैं एक वर्ड, यहां पे आपके सामने लिखा है, आप इसका मुझे बताइएगा इसका क्या सिनोनिम होगा। देखता हूं कितने बच्चे बताएंगे। सेशन अच्छा लगा तो कमेंट कीजिएगा कि हमें सेशन कैसा लगा, और इसका पक्का बताइएगा कि इसका सिनोनिम क्या होता है, ठीक है। मुझे वेट होगा आपके कमेंट का, आपके इसके जवाब का। यदि आपको बैच लेने में कोई भी समस्या है, तो आपको यदि बैच लेने में कुछ भी डाउट है, कुछ भी पूछना है, तो गिवन नंबर पे आप लोग कॉल कीजिएगा। आप सभी बच्चे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एग्जामपुर का ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कीजिएगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye, जय हिंद।